नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चाइनल पर स्वागत है आज मैं आपको क्रिश्टल के कछुए का मातब पता रही हूँ हर इनसान बड़ा बनना और पैसा कमाना चाहता है वह चाहता है कि उसके पास इतना पैसा हो जिससे कि अपनी और अपने परिवार के जरूरतें पूरी कर सके लेकिन कोई भी जीज पाने के लिए मिहनत की अवश्कता होती है ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जो बिना मिहनत के नाम कमा लेते हैं ऐसे लोगों की किस्मत उनके साथ होती है लेकिन सबके साथ ऐसा नहीं होता है फिंक सुई का चलन इन दिनों बढ़ता चला जा रहा है और साथ ही इसमें विश्वास करने वाले लोगों की संक्या भी इसका परमुख कारण है भेंक सुई में बताए गए आसान टिप्स इतने सरल होते हैं कि जिनका इस्तेमाल करके अमीर बन सकते हैं भेंक सुई में कच्छुए का बहुत ही महत्व है दरसल भेंक सुई में क्रिश्टल के कच्छुए का एक बिसे स्थान प्राप्त है और कहते हैं क्रिश्टल का कच्वा घर में रखना बहुत ही माना जाता है इंदू सास्तर के अनुसार कच्वे को बहुत ही माहतम माना गया है भगवान विश्णुजी का कश्व आपतार भी माना जाता है जिसकी वज़ा से हम इसे धार्मिक भी मानते हैं और घर में रखा भी सुब माना जाता है इसको घर में रखने से खुशाली आती है और घर में धीरे धीरे सुख समरिधी का आंगवन होने लगता है अगर आप भी घर में कच्वा रखना चाहते हैं तो इसकी सही दिशा उत्तर है इस कच्वे को रखने से धन का लाग होता है औ और आर्थिक स्थिती मजबूत होती है अगर आप धन का लाव चाहते हैं और अपनी आर्थिक स्थिती को मजबूत बनाना चाहते हैं तो घर में क्रिश्टल का पच्छवा होना जरूरी है और इसका मुख अंदर की तरफ होना चाहिए ये मेरा छोटा सा वेडियो आपको अच ये रकरी